हलो स्टुडेंट हम लोग फ्रेस वाटर हैविटेट के बारे में बात कर रहे थे पिछले वीडियो में और उसी की कड़ी में हम इस वीडियो में जो फ्रेस वाटर रखने वाली नदियां हैं उनके जॉनेशन और बायोटा के बारे में बात करेंगे तो हम जॉनेशन इन रिवर्स देखेंगे और बायोटा और रिवर्स देखेंगे तो सबसे पहले सुरू करते हैं जॉनेशन इन रिवर्स लगातर गती करती जली आवास के अंत्रगत मुख रूप से हम नदियों का अध्यन करते हैं और नदियां एक बिस्ष्ट आवास हैं और महत्कून हैं अते इसी आदार पर हम इनको देखते हैं अधिकांस लोग जो नदियां और सरिता हैं उनमें विशेस अंतर नहीं कर पाते हैं लेकिन आकार और आकरती की दरस्टी से हम देखें तो जो सरिता हैं और नदियां उनमें अंतर होता है मुल्ट पारिश्टिती की दरस्टी से विशेस अंतर नहीं पाये जाता है और जो नदियां हैं उनमें जोनेशन की बात करें तो नदियों में इस पस्ट रूप से तीन इस्तर पाए जाते हैं यानि जो नदियां होती हैं उसमें जो इस्तरी करण है वो तीन पार्टों में डिवाइड होता है पहला भाग जो होता है नदियों का वो बहते जल का छेतर होता है flowing water zone होता है ठीक है तो तीन इस्तर इसपस्ट होते हैं नदियों में पहला है बहते जल का छेतर या flowing water zone और दूसरा जो है वो होता है छिपरिका छेतर या refill और rapid zone तीसरा जो इस्तर है नदियों में जौनेशन में वो है कुंड छेत्र या पूल जौन तो जो इसमें पहला है flowing water zone या वहते जल का छेत्र ये नदी का भीतरी भाग जहां पर जल प्रवा लगातार होता रहता है या वहते जल का जो छेत्र है वो वहते जल का छेत्र कहलाता है ये प्रवा laminar flow होता है लेमिनर फ्लो भी कहा जा सकता है, हो सकता है, या फिर अस्त्वियस्ट या टरूलेंट टैप का हो सकता है, तो जो नदी का भीतरी बहाग है, जहां पर जल प्रवा मिलता है, बहारी बहते जल का छेतर कहलाता है, जो लेमिनर फ्लो हो सकता है, या फिर टरूलेंट हो सकता है, अ जल वह अविशादल जो अन्तेस्तर है वो अधिक ग्या होता है जबकी जो लेमिनर प्रभा होता है उसमें नदियों में मिर्दा पर्दन चमता जल यां पेंदे में मिलने वाले जो बल है वो अधिक नहीं होते कम बल से बैती है, कम अपगर्चन होता है दूसरा जो इस्तर है जिसको हम रिफिल और रैपिड जौन कहते हैं ये नदियों के किनारे का उथला भाग होता है जहां पर जल्धारा का बेग तिब्र होता है उसे ही हम छिप्र का छेत्र या रिफिल या रैपिड जौन कहते हैं जल्धारा की गती के कारण इस छेत्र में तलगाद, सिल्ट और अन्य संबंदित पधार्थ नहीं होकर चट्टानी और कठोर भाग पाये जाता है इसे कड़ा आधार कहना ज्यादा सही रहेगा तो इनका जो आधार होता है वो कड़ा होता है तो इसमें इस तरह की जो छेत्र होते हैं रिफिल या रैपिड जौन छेत्र होते हैं उनमें क्या है गाद नहीं मिलेगी जो तीसरा इस्तर होता है रिवर्स में वो होता है पूल जौन या कुंड छेत्र ठीक है? आप जैसे इसमें देख रहे हो फिगर में इदर वाले में राइट हैंड पह है तो इसमें कहीं पानी भर के स्तिर सा रहता है उपर वाला निकलता रहता लेकिन कुछ जल वहां पर स्तिर रहता है कुंड जैसी स्तिती बन जाती है तो नदी से छोटे छोटे तलाव जैसी सरचनाय निर्मित हो जाती है इनको ही हम पूल जॉन कहते हैं नदी के जल इस तर से नीचे वाले जो आसपास के छेतरे हैं जहां दारा के बेक के कारण तल में गाद और अनपतार जमा रहे होते रहते हैं और जो आधार है उसका जो बे करते हैं फ्लोइंग वाटर जोन रिफिल और रैपिड जोन और तीसरा पूल जोन नदीयों को हम कई वार बिसिश तल के आधार पर भी बरगी करते हैं इसके अंत्रगत हम एक तो छरित जल वाली डिकेइंग वाटर जो होती है दूसरा जमाब बाले तल की तथा रेतीले तल की नदियां मानी जाती है तो इनके तल के आधार पर छरित जल वाली हो सकती है जमाब वाली हो सकती है या रितीले तल की हो सकती है तो इस तरह से अपन जोनेशन इसका देखा हम लोग ने तो जोनेशन में हम नदियों को तीन ही जोन में बाटते हैं ठीक है अलग अलग आप से जब इस तरी करन पूछा जाएगा नदियों का बाइचास तो उसमें आपको ये तीन लिखने हैं flowing water zone, refill or rapid zone और दूसरा, तीसरा pool zone अब बात करते हैं जो नदियों में मिलने वाला biota है तो जो नदियां होती है उनमें विविन पिरकार के जीव होते हैं, खूब बायोडा अपसिटी होती है नदियों में पादों के अंत्रगत, यदि हम plants को देखें तो इनमें diatums, blue green algae, नील अरिस सहवाल और जलिये मास, जो जलिये मास जो होती है, वो बहुत ज़्यादा होती है, बहुत आत्म होती है जन्तूओं में dragonfly, mayfly, stonefly के nymphs, vitals, जुनको gruels भी कहते हैं, जलिस्केटर्स, घौंगे, सीपियां, प्लेनेरिया, लेबियो, ओफियो, सिफेलस, कटला, कॉर्प, इस तरह की मचलियां, मैड़क और बहुत सारे नैट्रिक्स ये पाए जाते हैं जैसे आप देख रहे हो, इसमें stonefly और mayfly का picture आप देख पा रहे हो तो इस तरह से जो river का बायोटा है, उसमें पादपों के अंतरगाथ हम देखते हैं, डायटम्स हैं, नील अरित सहबाल हैं, जलिये मौस हैं, ये बहुत सारी मातरा हम पाए जाएंगे, चन्तों में हम ये जो fleas हैं, ड्रेगन फली है, मेफली है, स्टॉन फली है, बीटल्स ह जलिस्केटर्स हैं, गौंगे हैं, सीपियां, प्लेनेरिया, लेवियो, औफियो, सिफैलिस, कटला, कॉर्प, इस तरह मेड़ा, ये सब एनिमल उसके अंदर पाए जाएंगे, बर्न्स हैं, जोक हैं, स्रिम्स हैं, वह सारे और इंसेक्ट्स हैं, मैट्स हैं, मॉलिसका के जी तो इस तरहें, जो नदियों का, हमने इस पीडियों में एक तो जोनेशन देखा, जिसमें नदियों को हम तीन जोन में बांटा, पहला फ्लोइंग वाटर जोन, दूसरा रिफिल और रैपिड जोन, और तीसरा पूल जोन, कुंड जोन, ठीक हैं, और बायोटा देखते हैं, तो बहुत सारे इसमें फाइटो प्लैंक्टॉंस मिलते हैं, और जो प्लैंक्टॉंस मिलते हैं, प्लांट्स के अंतरगत हम, पादपों के अंतरगत हम डाइटम्स रख सकते हैं, ब्लू ग्रीन आलगी को रख सकते हैं, और बहुत सारे जलियों मॉस हैं, वो सब मिलेंगे, और जन्तूं में, ड्रेगन फ्लाई, मेफ्लाई, स्टन फ्लाई, गुरुवेल्स, या वीटर्ल्स, जलिस्केटर्स, सीपिया, गौंगे, रेनेरिया, लेवियो, ओफियो, कार, कटला, ये सब फिसिस, सैक्रोब्रेंकस, क्लेरियास, ठीक है, इस तरहे के एनिमल मिलेंगे, इस एनिमल्स, तो ये उसका बायोटा होता है, थैंक यू,